नमस्कार दोस्तों, Rajasthan में प्रधानमंत्री के कार्यक्रम से मुख्यमंत्री का नाम ही हटा दिया गया। pm modi के टू मिनट प्रोग्राम से CM Ashok Gehlot को आउट कर दिया गया तो गहलोत नाराज हो गए और ऐसा नाराज हुए कि PMO की इस करतूत की पोल खुलेआम twitter पर खोल दी, वो भी विद proof, जिसके बाद सीएमओ को भी अपनी सफाई देने के लिए आगे आना पड़ गया। दोस्तों, जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं वैसे वैसे सियासत भी तेज होती जा रही है। ऐसे में आज pm modi Rajasthan के सीकर पहुंचे थे। इसी कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ashok gahlot को भी पहुंचना था। उनकी एक स्पीच भी शेड्यूल की गई थी, लेकिन कार्यक्रम से ठीक एक दिन पहले प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने पीएम के, अ, प्रोग्राम की लिस्ट से Rajasthan के मुख्यमंत्री ashok gehlot का नाम ही हटा दिया। इसको लेकर सीएम ने एक ट्वीट भी किया है। अपने ट्वीट में उन्होंने लिखा है, अपने ट्वीट में उन्होंने लिखा है, माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, आप आज Rajasthan पधार रहे हैं। आपके कार्यालय PMO ने मेरा पूर्व निर्धारित तीन मिनट का संबोधन कार्यक्रम से हटा दिया है, इसलिए मैं आपका भाषण के माध्यम से स्वागत नहीं कर सकूंगा। अतः मैं इस ट्वीट के माध्यम से आपका Rajasthan में तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज हो रहे बारह मेडिकल कॉलेज के लोकार्पण और शिलान्यास Rajasthan सरकार व केंद्र की भागीदारी का परिणाम है। इन मेडिकल कॉलेजों की परियोजना लागत तीन हजार छह सौ नवासी करोड़ रुपए है, जिसमें से दो हजार दो सौ तेरह करोड़ केंद्र का और चौदह सौ छिहत्तर करोड़ राज्य सरकार का अंशदान है। मैं राज्य सरकार की ओर से भी सभी को बधाई देता हूं। मैं इस कार्यक्रम में अपने भाषण के माध्यम से जो मांग रखता वो इस ट्वीट के माध्यम से रख रहा हूं। आशा करता हूं छह महीने में की जा रही इस सातवीं यात्रा के दौरान आप इन्हें पूरा करेंगे। पहला, Rajasthan खासकर शेखावाटी के युवाओं की मांग पर अग्निवीर स्कीम को वापस लेकर सेना में परमानेंट भर्ती पूर्ववत जारी रखी जाएगी। दूसरा, राज्य सरकार ने अपने अंतर्गत आने वाली सभी कोऑपरेटिव बैंकों में से, अ, इक्कीस लाख किसानों के पंद्रह हजार करोड़ रुपए के कर्ज माफ किए हैं। हमने केंद्र सरकार को राष्ट्रीयकृत बैंकों के कर्ज माफ करने के लिए वन टाइम सेटलमेंट का प्रस्ताव भेजा है, जिसमें किसानों का हिस्सा हम देंगे। इस मांग को पूरा किया जाएगा। तीसरा, Rajasthan विधानसभा ने जातिगत जनगणना के लिए संकल्प पारित कर भेजा है। केंद्र सरकार इस पर अविलंब निर्णय ले। चौथा, एनएमसी की गाइडलाइंस के कारण हमारे तीन जिलों में खोले जा रहे मेडिकल कॉलेज में केंद्र सरकार से कोई आर्थिक सहायता नहीं मिल रही है। ये पूरी तरह स्टेट फंडिंग से बन रहा है। इस आदिवासी बहुल तीनों जिलों के मेडिकल कॉलेज में भी केंद्र सरकार साठ परसेंट की फंडिंग दे। पांचवा, पूर्वी Rajasthan नहर परियोजना को राष्ट्रीय महत्व की परियोजना का दर्जा दिया जाए। मेरा आपसे निवेदन है कि आप इन मांगों का आज सकारात्मक रुख अपनाकर प्रदेशवासियों को आश्वस्त करेंगे। हालांकि इस पर फिर PMO की तरफ से भी सफाई दी गई है।
इस पर लिखा गया है, श्री Ashok Gehlot जी, प्रोटोकॉल के अनुसार आपको विधिवत आमंत्रित किया गया है और आपका भाषण भी निर्धारित किया गया है, लेकिन आपके कार्यालय ने कहा कि आप शामिल नहीं हो पाएंगे। पीएम नरेंद्र मोदी की पिछली यात्राओं में भी आपको हमेशा आमंत्रित किया गया है और आपने अपनी उपस्थिति से उन कार्यक्रम की शोभा भी बढ़ाई है। आज के कार्यक्रम में शामिल होने के लिए आपका हार्दिक स्वागत है। विकास कार्यक्रमों की लिस्ट पर भी आपका नाम है। जब तक आपको हाल ही में लगी चोट के कारण कोई शारीरिक परेशानी ना हो, आपकी उपस्थिति को बहुत महत्व दिया जाएगा। इस पर एक बार फिर सीएम गहलोत ने विद proof ट्वीट कर दिया। दोस्तों, उन्होंने लिखा, माननीय प्रधानमंत्री जी, आपके कार्यक्रम ने मेरे ट्वीट का संज्ञान लिया, परंतु संभवतः उन्हें भी तथ्यों से अवगत नहीं करवाया गया है। भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय से भेजे गए प्रस्तावित मिनट टू मिनट कार्यक्रम में मेरा संबोधन रखा गया था। कल रात को मुझे पुनः अवगत करवाया गया कि मेरा संबोधन नहीं है। मेरे कार्यालय ने भारत सरकार को अवगत कराया था कि डॉक्टर्स की राय के अनुसार पैर में लगी चोट के कारण मैं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से कार्यक्रम में पहुंचूंगा एवं मेरे मंत्रीगण कार्यक्रम स्थल पर पहुंचेंगे। अभी भी मैं Rajasthan के हित के इस कार्यक्रम में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से नॉन इंटरैक्टिव मोड पर शामिल रहूंगा। आपके संज्ञान के लिए पूर्व में प्राप्त मिनट टू मिनट एवं मेरे कार्यालय से भेजा गया पत्र साझा कर रहा हूं। इसके साथ ही दोस्तों, सीएम गहलोत ने वो लेटर भी पोस्ट किया है जिसमें उनके कार्यालय ने यह बताया है कि वो चोट की वजह से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए प्रोग्राम में शामिल नहीं हो पाएंगे, लेकिन साथ में ही प्रोग्राम शेड्यूल की पहली और दूसरी लिस्ट भी पोस्ट किया, जिसमें से पहले लिस्ट में तो Ashok Gehlot की स्पीच के लिए ग्यारह बजकर छब्बीस मिनट का टाइम दिखाया गया है, जबकि दूसरी लिस्ट में से उनका नाम गायब है। अब ये गायब है या फिर जानबूझकर गायब किया गया है, ये बड़ा सवाल है। हालांकि गहलोत सरकार इसे अपनी अपमान की तरह देख रही है, इसलिए मुख्यमंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भी प्रधानमंत्री के कार्यक्रम में शामिल नहीं हुए। इस खबर में इतना ही। ये खबर आप ultachasmauc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।